तो दोस्तों आज की ये जो वीडियो होने वाली है ना, ये मेरे सारे वीडियो से थोड़ी सी अलग होने वाली है, क्योंकि ये जो आपके जो ज़्यादातर सवाल होते हैं कि हमें कैसे personal loan के बारे में बताओ जहाँ पे जो है हम लोन को ईजिली ले सकें, इसके बारे में तो मैंने डेफिनेटली बहुत बार अलग अलग से वीडियोस बनाए हुए हैं और काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड क्वांटिटी में इसके ऊपर वीडियोज़ हैं भी। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ एक ऐसे प्लेटफॉर्म के बारे में जहाँ से जो आपको लोअर इंटरेस्ट रेट में जो आपको लोन देखने को मिले एज अ personal loan, ये बहुत ज़्यादा मैटर करता है। अब इस इस बात को वही लोग समझ सकते हैं जो मिडिल क्लास फैमिली से है, जिन्होंने बहुत ज़्यादा एक जो है मेन लोन अमाउंट का एक मूलधन का बहुत ज़्यादा ब्याज पे किया है, उन्हीं को इसके बारे में पता होगा कि उनके लिए ब्याज कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल लगता है। अब सपोज करो कि आज मैं आपको जिस लोन प्लेटफॉर्म के बारे में बताने वाला हूँ, यहाँ से आप लोग ₹5 LAKH RUPEES तक का personal loan ले सकते हो। लेकिन अगर आप पे इसका इंटरेस्ट रेट लगाया जाए चार परसेंट, पाँच परसेंट या दस दस परसेंट तक तक और हो सकता है कि अगर आपकी ड्यूरेशन हो एक एक महीने तक के लिए, तो ये मुश्किल में हो जाएगा कि ज़्यादातर लोग जो है मूलधन से ज़्यादा तो ब्याज ही पे कर दें। तो ऐसे कंडीशन में आप लोग जो है एक बहुत बड़े फाइनेंशियल क्राइसिस के जो है ट्रैप में फंस सकते हो, जो कि मैं नहीं चाहता कि आप में से कोई भी फंसे। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको जिस लोन प्लेटफॉर्म के बारे में बताने वाला हूँ, ये एक प्रॉपर तरीके से एक online loan प्लेटफॉर्म है। और मुझे पता है जब आप लोग किसी भी लोकल जगह से जब लोन लेने के लिए जाते हो तो वहाँ पे आपको हाई से हाई लोन अमाउंट देने की बात की जाती है, जैसे कि दो लाख से ₹5,00,000 रुपये तक का। आपके मन में भी खुशी होता है कि हमें बिना कोई डॉक्यूमेंट के और बिना कोई चक्कर लगाए इतनी आसानी से लोन मिल गया। लेकिन गेम उनका वहीं से शुरू होता है, क्योंकि वहाँ से फिर वो लगाते हैं आप पे high interest rate of charges, जो कि बहुत बेकार चीज़ है। और मैं आपको जिस लोन प्लेटफॉर्म से लोन लेने के बाद बता रहा हूँ, यहाँ से भी आप लोग ₹5,00,000 रुपये तक का लोन लेते हो, लेकिन lower interest rate of charges पे। जी हाँ, बहुत कम इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा। और ये जो लोन प्लेटफॉर्म से लोन लोगे ये आपके लिए एकदम सिक्योर प्लेटफॉर्म है और हंड्रेड परसेंट गारंटेड ये आपको लोन दे देगा। यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको समझने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। सबसे पहले यहाँ पे आपको चाहिए आपकी बैंक अकाउंट की डिटेल्स, जिस बैंक अकाउंट में आपको अपना लोन अमाउंट रिसीव करना है। अब जाहिर सी बात है लोन apply किया है तो उसको रिसीव भी तो कहीं ना कहीं करना ही है ना, तो बैंक अकाउंट की डिटेल्स आपके पास होनी चाहिए। दूसरा, आपको इस वीडियो को शुरुआत से लेकर पूरा एंड तक देखना है। इस वीडियो में बताए जाएंगे कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप्स। अगर आप लोगों ने इन सारे स्टेप्स को ध्यान से फॉलो कर लिया तो डेफिनेटली आप लोग जो है ईजिली लोन apply कर पाओगे बिना किसी दिक्कत के। और यहाँ पे स्टेप्स को इंप्लीमेंट वैसे ही करना होगा जैसे मैं आपको बताऊंगा। और सबसे मेन बात आपके पास होनी चाहिए mandatory documents like your PAN card, दूसरा AADHAR CARD, क्योंकि आपके जो तो ये दो मेन डॉक्यूमेंट्स होंगे, इन दो मेन डॉक्यूमेंट्स के बेसिस पे जो है आप लोग ईजिली लोन apply कर पाओगे बिना किसी दिक्कत के। इसके साथ में अगर आप लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार अगर इस वीडियो को देख पा रहे हो, तो सबसे पहले आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक करना है। वीडियो को लाइक करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं करोगे तो हमें कैसे पता चलेगा कि आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आ रही है। तो please like this video now and साथ ही में जो शेयर बटन है इस पर आपको टैप करना है और हमारी इस वीडियो को शेयर कर देना है अपने सभी दोस्तों के बीच में, क्योंकि जब आप लोग इस वीडियो को शेयर करोगे तब कहीं ना कहीं हमें ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा, खुशी मिलेगा कि हम आप लोगों के लिए और भी ऐसी ही वीडियोज़ बनाते रहें, रोजाना बेसिस पर आप लोगों की हमेशा मदद करते रहें। और साथ ही में जो सब्सक्राइब बटन है इस पर आपको टैप करना है और हमारे चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब। चैनल को सब्सक्राइब करने का सबसे बड़ा और मेन रीज़न ये है कि जब आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे तो रोजाना बेसिस पर आपको हमारी वीडियोस देखने को मिलेगी, और क्योंकि रोजाना बेसिस पे वीडियोस देखने को मिलेगी तो इससे आप लोगों की लोन रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी खत्म होंगे और आप लोग दूसरों को भी नॉलेज दे पाओगे कि आप लोग किस तरीके से लोन ले सकते हो। और साथ ही मुझे ये कमेंट बॉक्स है, यहाँ पे आपको जाना है और यहाँ पे आपको सबसे पहले आपको अपना पूरा नाम लिखना है, किस जगह से वीडियो देख रहे हो, और साथ ही आपके लोन लेने का मेन रीज़न क्या है ये भी मुझे नीचे जो है कमेंट बॉक्स में लिख के बता देना है। तो ये तो थी कुछ बेसिक सी चीज़ें जो कि आप लोगों को डेफिनेटली फॉलो करनी होगी।
तो चलिए दोस्तों, अब हम शुरू करते हैं हमारा मेन वीडियो और जानते हैं कि आप लोग कैसे अप टू ₹5 लाख तक का लोन ले पाओगे। तो इसके लिए बता दूं, ये है हमारी वेबसाइट का जो, सॉरी, ये है हमारी मेन वीडियो जो कि आप लोग देख सकते हो। इस वीडियो के जस्ट नीचे आपको देखने को मिलेगा ये टाइटल जो कि मैंने अंडरलाइन किया हुआ है। तो इस टाइटल पे सबसे पहले आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग टाइटल पे क्लिक करोगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुलेगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुलते ही थोड़ा सा ऊपर बढ़ना है, जहाँ पे आपको देखने को मिलेगी ये वेबसाइट लिंक। तो ये जो वेबसाइट लिंक देखने को मिल रही है जिसको मैंने अंडरलाइन किया हुआ है, आपको इस वेबसाइट लिंक पर सबसे पहले तो क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस वेबसाइट लिंक पर क्लिक करोगे, लिंक आपकी ऑटोमेटिक गूगल के सर्च ब्राउजर से कनेक्ट हो जाएगी और यहाँ पे आपके सामने गूगल का सर्च रिजल्ट आएगा जो कि मैं यहाँ पे आपको शो कर रहा हूँ। तो ये जो सर्च रिजल्ट है ये तभी शो करेगा जब डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पे आके आप लोग क्लिक करोगे, लिंक से रीडायरेक्ट होगे, तभी आप लोगों के सामने जो ये शो करेगा, जहाँ पे आपको देखने को मिलेगी एक फर्स्ट वेबसाइट जो कि है Loanpaao डॉट इन करके। तो ये जो वेबसाइट है इस पर आपको टैप करना है, इसको मैंने अंडरलाइन किया हुआ है। एंड प्लीज़ आप लोग जब डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक के थ्रू आओगे तभी आप लोग के सामने ये पेज शो करेगा, वरना आप लोग पैनिक मत होना, ठीक है। तो यहाँ पे जो आर्टिकल, ये जो वेबसाइट है, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके अंदर आपको काफ़ी आर्टिकल्स मिल जाएंगे लोन्स के बारे में। और अगर आप लोगों को पता नहीं तो बता देता हूँ, Loanpaao डॉट इन जो है एक ऑफिशियल फाइनेंशियल ब्लॉग वेबसाइट है, जहाँ पे आपको दुनिया भर की जितनी भी लोन कंपनीज है वहाँ से आप लोग लोन जो है किस प्रकार से apply कर सकते हो उसके बारे में आपको ए टू जेड इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। और आज हम इसी प्लेटफॉर्म से लोन apply करेंगे। और यहाँ पर जब आप लोग पहुँच जाओगे Loanpaao डॉट इन के वेबसाइट पर, तो एक तरीके से आपका पहला स्टेप जो है वो पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाता है। अब हम बढ़ते हैं सेकंड स्टेप की ओर। तो मैं बता दूं, आप लोगों के फ़ोन में कोई ना कोई ब्राउजर होगा जिसको आप लोग डेली बेसिस पे यूज़ करते होगे। एग्जांपल के लिए मेरे फ़ोन में यहाँ पे क्रोम ब्राउजर है, गूगल ब्राउजर है, जिसको मैं डेली बेसिस पे यूज़ करता हूँ। आप जिस किसी भी ब्राउजर को यूज़ करते हो आप उसका सिंपली यूज़ कर सकते हो। आपको अपने फ़ोन का ब्राउजर ओपन करना है। जैसे ही ब्राउजर ओपन कर लोगे गूगल का सर्च इंटरफेस खुल जाएगा, जहाँ पे जो ये गूगल का सर्च बार दिख रहा है आपको सबसे पहले इस पर ही टैप करना है। टैप करोगे, अब मैं यहाँ पे आपको जो वर्ड बता रहा हूँ इस वर्ड को जाके आप लोगों ने सिंपली सर्च करना है, जो कि है Loanpaao डॉट इन। इस वर्ड को डालो, सिंपली कर दो सर्च। जैसे ही आप लोग Loanpaao डॉट इन डाल के सर्च कर दोगे, यहाँ पे आपके सामने जो है रिजल्ट शो कर जाएगा, जहाँ पे आपको फर्स्ट वेबसाइट देखने को मिल रही होगी Loanpaao डॉट इन करके। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको बताना ये ज़रूरी है कि मैंने एग्जैक्ट सर्च किया क्या है। तो ये मैंने सर्च किया है Loanpaao डॉट इन, जो कि मैंने इस तरीके से सर्च किया हुआ है। और आपको भी जाके एग्जैक्ट यही वर्ड सर्च करना है। ध्यान रहे आपको इस वर्ड को लिखने में किसी भी टाइप की कोई भी मिस्टेक नहीं करनी है, वरना हो सकता है कि आप लोग किसी गलत प्लेटफॉर्म पर पहुंच जाओ, जिसकी जिम्मेदारी मेरी बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि आप लोग गलत सर्च करोगे तो आपको भुगतना पड़ेगा, ठीक है। तो Loanpaao डॉट इन डाल के आपको सिंपली सर्च कर देना है। जैसे सर्च कर दोगे तो यहाँ पे गूगल का फर्स्ट सर्च रिजल्ट आ जाएगा, जहाँ पे आपको फर्स्ट वेबसाइट देखने को मिलेगी Loanpaao डॉट इन करके, जिसको मैंने अंडरलाइन किया हुआ है। तो ये जो वेबसाइट आपको देखने को मिल रही है, आपको सिंपली इस पर टैप करना है, सिंपली इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करोगे सीधा पहुंच जाओगे Loanpaao डॉट इन के ऑफिशियल वेबसाइट पे। एंड वहां पहुंचने के साथ ही फिर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप लोग जो है अप टू ₹5 लाख तक का personal loan kaise le सकते हो। तो इसके लिए आपको इस वेबसाइट पे कर देना है क्लिक। तो जैसे ही आप लोग वेबसाइट पे क्लिक कर दोगे आपको थोड़ा सा वेट करना है, जहाँ पे हमारी वेबसाइट ओपन हो जाएगी Loanpaao डॉट इन करके। वेबसाइट ओपन होने के साथ ही करना क्या है, लेफ्ट साइड में थ्री बार्स का ऑप्शन मिलेगा आपको, इसके ऊपर सबसे पहले तो क्लिक करना है। क्लिक करोगे काफ़ी सारे यहाँ पे आपको अलग अलग लोन के ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जिनमें से सिंपली आपको एक app loan का सेक्शन मिलेगा, आपको इसके ऊपर टैप करना है। तो जैसे ही आप लोग इस app loan के सेक्शन पर टैप करोगे तो एप्लीकेशन लोन से रिलेटेड जितने भी आर्टिकल्स हैं आप लोगों के बीच में वो खुल जाएंगे। इसके बाद राइट साइड में एक सर्च बार है, यहाँ पे आके क्लिक करना है और यहाँ पे जाके एक वर्ड सर्च करना है जिस, जिसका आपको जो है इस वेबसाइट पर सर्च करना होगा। इसका नाम है मनी टैप, ठीक है। ये वर्ड आपको ध्यान से देखना है मैंने कैसे सर्च किया हुआ है। आपको जाके मनी टैप सर्च करना होगा। तो यहाँ पे हम एक और बार डाल देते हैं इस वर्ड को, मनी टैप। इसके बाद हम सिर्फ जस्ट मनी लिख के देखते हैं क्या होता है।
तो देख सकते हो कि यहाँ पे आप जैसे ही मनी डाल के सर्च करोगे तो पहला आर्टिकल है Moneyview लोन्स का, एंड जो सेकंड आर्टिकल है वो है मनी टैप loan app से loan kaise le. और आज हम इसी loan app के माध्यम से लोन लेने भी वाले हैं, loan apply भी करने वाले हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले इस आर्टिकल पे ही क्लिक करना होगा। आर्टिकल पे जैसे क्लिक करेंगे आर्टिकल खुल जाएगा। आर्टिकल के अंदर इन्फॉर्मेशन क्या है, इन्फॉर्मेशन ये है कि मनी टैप ऐप क्या है, इस loan app से लोन कितना मिलता है, loan kaise apply करते हैं, और जो भी आपके मन में जो भी सवाल या क्वेश्चन या जो जो भी डाउट्स आप लोगों के मन में फिलहाल आ रहे हैं उस सारे डाउट्स के जो सवाल के जवाब है वो मैंने दिए हुए हैं इस आर्टिकल के अंदर। तो पूरे आर्टिकल को ध्यान से आप लोगों को पूरा ए टू जेड पढ़ना है। पढ़ने के साथ ही काफ़ी नीचे जाना है और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ये apply now का बटन। जब आप लोगों के सारे डाउट्स क्लियर हो जाए तो आपको सिंपली इस apply now के बटन पे सिंपली क्लिक करने देना है, जिससे आप लोग पहुंच जाओगे मनी टैप ऐप के मेन होम पेज पे। एंड वहां पहुंचने के साथ ही हम लोग जो है वहाँ फिर जानेंगे कि मनी टैप ऐप के थ्रू जो है आप लोग loan kaise apply कर सकते हो। तो इसके लिए आपको इस apply now के बटन पे कर देना है क्लिक। तो जैसे ही आप लोग apply now के बटन बटन पे सिंपली क्लिक कर दोगे आपके सामने मनी टैप ऐप का मेन होम पेज खुल के आ जाएगा, जहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको वेट करना है और यहाँ पे आपको जो है buy now and pay later का यूज़ कर सकते हो। जैसे कि अभी ये धीरे धीरे जो है सारे जो है एप्लीकेशंस में काम करना शुरू कर रखा है। खैर यहाँ पे आपको सबसे पहले आने के साथ ही कंटिन्यू विद जीमेल के ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिससे आप लोग जो है ईजिली अपने जीमेल आईडी से लॉगिन कर जाओगे। इसके बाद यहाँ पे जब जीमेल आईडी से लॉगिन कर जाओ तो यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है, जिस पर आपको क्लिक करना है। मोबाइल नंबर डाल के जो ओटीपी जनरेट करेंगे उस पर टिक मार्क करके कंटिन्यू के बटन पर टिक करना है और जैसे ही ओटीपी आ जाए उसको फिल करना है। उसके बाद आपके सामने जो है एप्लीकेशन परमिशन का एक पेज देखने को मिलेगा, जहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे आपको जो है अप्रूव कर देना है इस परमिशन को। इसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे लेट्स क्रिएट your profile का एक सैंपल देखने को मिल रहा है, जहाँ पे अब यहाँ पे आपको क्विक प्रोफाइल जो है फिल करने का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें फिल डिटेल पे आपको क्लिक करना है। एक एक करके सारी इन्फॉर्मेशन को आपको फिल करना है। यहाँ पे सैलरी अमाउंट पूछेगा और जो भी आपकी फाइनल एलिजिबिलिटी चेक आ जाएगा, जहाँ पे आपको ना PAN card number, company name, work email ID, residence type बताकर फिल डिटेल पे क्लिक कर देना है। अब ये जो फाइनल एलिजिबिलिटी चेक है इसको आपको ध्यान से भरना है, क्योंकि यहाँ पे ही पूरा डिटेल को ध्यान से भरने के बाद आपको चेक करके बताया जाएगा कि आप ₹5 लाख रुपए के लोन में से कितने लोन के लिए एलिजिबल हो। ठीक है, तो इसके लिए जो आपको इसको पूरे के पूरे जो है इसको ध्यान से भर देना है, इसको भरने में किसी टाइप की मिस्टेक नहीं करनी है। इसके बाद यहाँ पे आपको आगे बढ़ना है और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सबमिट का बटन टैप कर देना है आपको सिंपली। इसके बाद यहाँ पे आपको अपने ई के Y C document, Aadhaar card, PAN card को अपलोड करना है विद पर्सनल प्रोफाइल। और फिर लास्ट में आपको जो है हमें यू पी I I D या फिर बैंक अकाउंट डिटेल्स को जो है आप लोग सिंपली बिंड कर सकते हो और आपका जो लोन है वो मनी टैप ऐप के थ्रू जो है इजीली apply हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से जो आप लोग personal loan जो है अप टू ₹5 लाख रुपए तक apply कर सकते हो। तो मुझे उम्मीद है इस वीडियो पसंद आएगी, जिसे आपको पसंद आई होगी। अगर आपका कोई भी सवाल है नीचे कमेंट से पूछे, डिस्क्रिप्शन में Instagram मिलेंगे, वहाँ भी पूछ सकते हैं। फिर मैं मिलूंगा।